हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है kivip Tech। आज का टॉपिक है bogue compound. जब आप BMC शहर के सीमेंट की गलियों से गुजरेंगे तब आप bogue compound के बारे में पढ़ेंगे, पर मैं इस वीडियो में आपको bogue compound डिफाइन नहीं करने वाला हूं, मतलब उसके बारे में डिटेल में आपको नहीं दूंगा इस वीडियो में। उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो लेके आऊंगा। यहां पर मैं आपका एक बहुत बड़ा डाउट होता है वो क्लियर करूंगा, और वो डाउट क्या है कि आपके जो ये चार bogue compound है इन्हें वो अरेंज के लिए बोल देगा कि इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करो, किसके according, heat of hydration, rate of heat of hydration, reaction with water, strength. तो इसके अकॉर्डिंग आपको इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना होता है, बताना होता है। तो यहाँ पर अलग-अलग बुक्स में, अलग-अलग नोट्स में आपको अलग-अलग दिखेगा, तो इसी वजह से कंफ्यूजन बहुत होता है। तो आज हम इस वीडियो में उन सभी डाउट को दूर करेंगे और वीडियो को बड़े ध्यान से देखना, क्योंकि इस वीडियो के लास्ट में मैं एक mcq सेट पेपर लगाऊंगा जिससे आपको ये पता चल पाएगा कि इस टॉपिक से रिलेटेड किस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं। और जो बच्चे नॉन टेक जीके के लिए पूछ रहे थे उनके लिए मैंने एक इंस्टाग्राम पर एक पेज बना दिया है, नॉन टेक नाउ नाम से एक पेज है, ठीक है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे bogue compound होता क्या है। The compounds formed in the burning process of cement are known as bogue compound. Cement बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल होता है उसे आप क्या बर्न करते हैं, ठीक है। बर्न करने के दौरान वो एक दूसरे में मिक्स होते हैं, फ्यूज होते हैं और चार आपके कंपाउंड बनाते हैं, वही कहलाता है आपका bogue compound. There are four types of compounds. आपका जो bogue कंपाउंड्स होता है वो चार टाइप का होता है। फर्स्ट है ट्राई कैल्शियम सिलिकेट, जिसे शॉर्ट में C3S लिखते हैं, di calcium silicate C2S, tri calcium aluminate C3A और tetra calcium aluminoferrite C4AF। इन्हें हम शॉर्ट में इसी तरीके से लिखते हैं, ये इनका इंसिग्निया है। अगर आप मुझे बोलेंगे तो इन सब से रिलेटेड जितनी भी आपके इंफॉर्मेशन है, जितनी भी डिटेल है, उसके लिए भी मैं एक अलग से वीडियो लेके आ जाऊंगा। लेकिन फिलहाल मुझे आपको बतानी है सीरीज कि सीरीज से रिलेटेड कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहला है परसेंटेज बाई मास। मास के अकॉर्डिंग आपके जो bogue compound होते हैं उनका ऑर्डर क्या है। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा होता है ट्राई कैल्शियम सिलिकेट, उससे कम होता है डाई कैल्शियम सिलिकेट, उससे कम होता है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट और सबसे कम होता है टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट। बाकी वैसे अगर नॉर्मली मैं परसेंटेज की बात करूं तो ट्राई कैल्शियम सिलिकेट होता है 45%, di calcium silicate 25%, tri calcium aluminate 11% और टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट ये 9% के आसपास होता है। सेकेंड है फॉर्मेशन इन क्लिन। आपको पता है कि जब आपके इंग्रेडिएंट्स हैं वो बर्न होते हैं तब आपका bogue compound बनता है, तो उसमें आपका क्या सीरीज है, यानी सबसे पहले कौन बनता है फिर उसके बाद कौन सा कंपाउंड बनता है। तो इसमें है सबसे पहले बनता है आपका टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट, उसके बाद ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट, उसके बाद डाई कैल्शियम सिलिकेट और सबसे लास्ट में बनता है ट्राई कैल्शियम सिलिकेट। ये सीरीज याद रखिएगा, बहुत कंफ्यूजन होती है। थर्ड है थ्री डेज स्ट्रेंथ। अगर हम इसकी बात करें तो ट्राई कैल्शियम सिलिकेट की सबसे ज्यादा होती है तीन दिन बाद की स्ट्रेंथ, ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट की उससे कम, डाई कैल्शियम सिलिकेट की उससे कम और टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट की सबसे कम। और वहीं अगर हम बात करें 28 डेज स्ट्रेंथ की, तो यहाँ पर ट्राई कैल्शियम सिलिकेट की स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा होती है, उसके बाद होता है डाई कैल्शियम सिलिकेट, फिर ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट और सबसे लास्ट में है यानी सबसे कम स्ट्रेंथ होगा टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट। दोनों सीरीज को ध्यान से देखो, एक है 3 डे स्ट्रेंथ और एक है 28 डे स्ट्रेंथ। दोनों में फर्क क्या है? स्टार्टिंग का और लास्ट का दोनों सेम है, बीच वाला क्या है, दोनों वो फ्लिप कर रहा है। यानी 3 डे की अगर स्ट्रेंथ की बात करें तो ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट का ज्यादा है डाई कैल्शियम सिलिकेट की अपेक्षा, लेकिन 28 डेज की बात करें तो डाई कैल्शियम सिलिकेट का ज्यादा होता है as compare to tri calcium aluminate. यही सब बातें ध्यान रखने की होती हैं। इसके बाद अगर हम बात करें हीट ऑफ हाइड्रेशन की, तो इसमें होता है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट का सबसे ज़्यादा, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट का उससे कम, उससे कम होता है फिर आपका टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट और सबसे कम होता है डाई कैल्शियम सिलिकेट। याद रखना यह है हीट ऑफ हाइड्रेशन, यानी टोटल हीट ऑफ हाइड्रेशन कितना होता है। अगर हम क्वांटिटी की बात करें तो C3A का होता है 320 कैलोरी पर ग्राम, C3S का होता है 120 कैलोरी पर ग्राम, टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट का होता है 100 कैलोरी पर ग्राम और डाई कैल्शियम सिलिकेट का होता है 60 कैलोरी पर ग्राम। नेक्स्ट है rate of hydration. Rate of hydration की सीरीज होती है, सबसे ज़्यादा रेट होता है टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट का, उससे कम ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट, उससे कम ट्राई कैल्शियम सिलिकेट और सबसे कम होता है डाई कैल्शियम सिलिकेट का। दोनों में डिफरेंस है। हीट ऑफ हाइड्रेशन का मतलब होता है टोटल ओवरऑल कितना हीट ऑफ हाइड्रेशन है, कितना हीट निकलता है ओवरऑल, और रेट ऑफ हाइड्रेशन का मतलब है किस दर से निकलता है, किस रेट से, कितनी तेजी के साथ निकलता है, तो वो है रेट ऑफ हाइड्रेशन। तो क्वेश्चन जब भी आए तो उसे पहले ध्यान से पढ़ना कि वो हीट ऑफ हाइड्रेशन पूछ रहा है, टोटल हीट ऑफ हाइड्रेशन पूछ रहा है या rate of heat of hydration पूछ रहा है। सबसे ज्यादा कंफ्यूजन इसी में ही होता है। नेक्स्ट है रिएक्शन विद वाटर। इसकी सीरीज क्या है? ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट, ये सबसे पहले रिएक्ट करता है, बहुत जल्दी रिएक्ट करता है। इसके बाद है टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट, उसके बाद ट्राई कैल्शियम सिलिकेट और सबसे लास्ट में जो रिएक्शन करता है वाटर के साथ di calcium silicate. I hope आप समझ गए होंगे रिएक्शन विद वाटर का मतलब कि वाटर के साथ कौन सा कंपाउंड सबसे पहले रिएक्शन करेगा, तो वो है आपका ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट। ऐसा क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। और लास्ट में आपका रिएक्शन कंप्लीटेड, यानी कि किस कंपाउंड का आपका रिएक्शन सबसे पहले कंप्लीट हो जाएगा, तो सबसे पहले होगा आपका टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट का, उसके बाद होगा ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट, फिर डाई कैल्शियम सिलिकेट और सबसे लास्ट में होगा ट्राई कैल्शियम सिलिकेट। यानी सबसे पहले जो रिएक्शन खत्म हो जाता है, कंप्लीट कर देता है, वो है आपका टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट। तो याद रखिएगा दोनों में डिफरेंस है कि रिएक्शन विद वाटर यानी कौन सबसे पहले रिएक्शन स्टार्ट करेगा, और सेकंड में लिखा हुआ है रिएक्शन कंप्लीटेड यानी कौन सा bogue compound सबसे पहले रिएक्शन को कंप्लीट करेगा। आई होप आपने bogue compound से रिलेटेड जितने भी सीरीज है उसे आपने समझ लिया है। अब चलिए प्रीवियस ईयर में पूछे गए कुछ हम एमसीक्यूज देख लेते हैं जिससे आपको पता चल पाएगा कि इस टॉपिक से रिलेटेड कैसे क्वेश्चन बनते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है the heat of hydration of cement can be reduced by. किसी सीमेंट का हीट ऑफ हाइड्रेशन आप कैसे कम कर सकते हैं? तो इसका आंसर है Option number B, decreasing the proportion of tricalcium aluminate and tricalcium silicate. क्यों? क्योंकि आपको पता है इसका हीट ऑफ हाइड्रेशन सबसे ज्यादा होता है। जो मैंने हीट ऑफ हाइड्रेशन की सीरीज बताई है उसे ध्यान से देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। Next question, which of the following shows the correct decreasing order of the rate of hydration of the Portland cement compounds. आपको बताना है रेट ऑफ हाइड्रेशन का करेक्ट डिक्रीजिंग ऑर्डर कौन सा है। इसका जवाब आप मुझे देंगे। थोड़ा सा मैं हिंट दे दूं, हिंट आपके लिए ये है कि ऑप्शंस में कुछ ना कुछ गड़बड़ है, ऑप्शन सही नहीं है, तो आपको मुझे करेक्ट ऑर्डर बताना है। अभी मैंने आपके वीडियो में बताया है, नहीं याद आ रहा है तो जाके दोबारा देखिए और फिर मुझे इसका करेक्ट आंसर आप मुझे कमेंट करके बताइए। कमेंट करने से पहले वीडियो को लाइक कर देना और हाँ, कमेंट जरूर करना। Next question, the rate of heat of hydration of four bogue compounds in the decreasing order. आपको बताना है rate of heat of hydration बताना है, वो भी डिक्रीजिंग ऑर्डर में, यानी कि बड़े से छोटे की तरफ। तो आप सभी जानते हैं जो rate of heat of hydration होता है वो टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट का सबसे ज्यादा होता है, फिर ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट, उसके बाद ट्राई कैल्शियम सिलिकेट और लास्ट में डाई कैल्शियम सिलिकेट। लेकिन आपका एक भी ऑप्शन इसमें मैच नहीं कर रहा है। ऑप्शन सी और डी में आप कंफ्यूज होंगे तो आप आएंगे ऑप्शन नंबर डी में। उसका रीजन है क्योंकि देखो डाई कैल्शियम सिलिकेट में सबसे कम होता है, ये तो कंफर्म ही है। हाँ, I know कि ये आपका प्रॉपर सीरीज नहीं है, प्रॉपर सीरीज जो मैंने बताया वही है, लेकिन यहां पर थोड़ा सा फ्लिप कर दिया है, तो I think आपका जो मोर करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। ऐसे क्वेश्चन की ही वजह से बच्चों को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है क्योंकि अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग सीरीज दे देगा। जैसे अभी इससे पिछले वाला क्वेश्चन है उसमें भी कुछ गलत था, यहां भी थोड़ा सा फ्लिप कर दिया, तो इसी वजह से ना कंफ्यूजन ये बनी रहती है। लेकिन इसके बावजूद आप थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत, इसका मतलब ये नहीं है कि रेट ऑफ हाइड्रेशन कोई पूछे सबसे ज्यादा क्या होता है तो आप ड्राई कैल्शियम सिलिकेट बता देंगे, नहीं, ऐसा नहीं करेंगे, लेकिन आप थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट कर सकते हैं। Next question, the major compounds in the ordinary Portland cement responsible for its strength are. आपका जो ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट होता है उसमें कौन सा ऐसा मेजर कंपोनेंट है जो स्ट्रेंथ के लिए सबसे ज्यादा उत्तरदायी होता है? तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए है, tricalcium silicate and dicalcium silicate. सबसे ज्यादा जो स्ट्रेंथ की कंट्रीब्यूशन होता है वो यही दो कंपाउंड रखते हैं। Next question, which of the following is the correct if they are arranged in the decreasing order of heat of hydration. Heat of hydration का डिक्रीजिंग ऑर्डर बताना है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। मेरे आंसर देने से पहले आप आंसर सोच लिया करो। और क्वेश्चन में देखो क्या दिया हुआ है, हीट ऑफ हाइड्रेशन, कहीं रेट का जिक्र नहीं है। तो मैंने कहा था कि जब भी हीट ऑफ हाइड्रेशन की बात हो तो आप चेक कर लिया करो कि रेट पूछ रहा है या टोटल की बात हो रही है। तो रेट अगर नहीं दिया हुआ है तो इसका मतलब टोटल की बात हो रही है। तो टोटल हीट ऑफ हाइड्रेशन जो होता है वो ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट की सबसे ज्यादा, उससे कम ट्राई कैल्शियम सिलिकेट की, फिर टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट और लास्ट में डाई कैल्शियम सिलिकेट।
लास्ट क्वेश्चन है, the contribution of the constituent of cement to the strength of the cement in the decreasing order. Decreasing order में आपको स्ट्रेंथ का कंट्रीब्यूशन बताना है। अब यहाँ पर बात ये आई कि आप 3 दिन की बात कर रहे हैं या 28 दिन की, तो याद रखना या तो वो स्पेसिफाई करेगा कि 3 दिन की बताना है या 28 दिन की, और अगर उसने ये नहीं बताया है तो आप मान के चलिए कि वो 28 दिन की ही पूछ रहा है, 28 डेज स्ट्रेंथ पूछ रहा है, क्योंकि 28 डेज क्या होता है आपका स्टैंडर्ड होता है। तो यहाँ उस समय इसका आंसर होगा option number A, 28 day strength के अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर ए ही होगा। यहाँ पर ऑप्शन में ऑप्शन नंबर डी अगर आप ध्यान से देखिए तो ये 3 डे का होता है, लेकिन मैंने बोला ना अगर कुछ नहीं दिया है तो 28 दिन। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर कर देना, जिससे हमें सपोर्ट मिल पाएगा और ऐसी वीडियोस आपके लिए आती रहेगी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना और साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर देना, जिससे आपको सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। और जो बच्चे पूछ रहे थे नॉन टेक के लिए, पर नॉन टेक नाउ नाम से एक पेज बना दिया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
तो मैंने इंस्टाग्राम।
Thank you.